लोडिंग होने के बाद में अकाउंट डीएक्टिवेटेड इस तरह से आ जाएगा, मतलब कि आपका जो अकाउंट है यहाँ पर डीएक्टिवेट हो चुका है। नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि आप अपने snapchat account को डिलीट कैसे कर सकते हो परमानेंटली। वो सारी चीज़ें मैं आपको आज के इस वीडियो के अंदर एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, आज के इस कमाल की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अगर आपको snapchat account को डिलीट करना है तो सबसे पहले हमें चले जाना पड़ेगा हमारे snapchat के अंदर। तो यहाँ पर मैं snapchat को ओपन कर लेता हूँ। तो दोस्तों, snapchat ओपन होने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को मिल जाता है। सो यहाँ पर दोस्तों आपको ऊपर की तरफ एक प्रोफाइल वाला आइकॉन दिख जाएगा, जो कि यहाँ पर आप ऊपर की तरफ देख ही सकते हो स्क्रीन के ऊपर। तो उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप उसके ऊपर क्लिक कर दोगे, आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। सो यहाँ पर आपको सारे आपका जो यूज़र नेम वगैरह है वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। आप यहाँ पर इमोजी वगैरह भी लगा सकते हो, हमारी जो प्रोफाइल है उसको यहाँ पर आप सेटअप कर सकते हो। सो सिंपल दोस्तों, अभी आपको करना क्या है, ऊपर की तरफ जो सेटिंग वाला आइकॉन दिख रहा है ऊपर की तरफ जो स्क्रीन के ऊपर आपको देखने को मिल ही जाएगा, सो उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप उसके ऊपर क्लिक कर दोगे, आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। सो यहाँ पर आपके ऊपर की साइड में थोड़े बहुत डिटेल्स वगैरह दिखने को मिल जाएंगे और आपको सिंपली यहाँ पर नीचे की साइड में स्क्रॉल कर देना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर नीचे की साइड में स्क्रॉल कर दोगे, आपको यहाँ पर थोड़ा स्क्रॉल करना है और उसके बाद में आपको यहाँ पर मिल जाएगा सपोर्ट वाला एक ऑप्शन। सो यहाँ पर सपोर्ट वाला एक कॉलम देखने को मिल जाएगा, उसके अंदर काफ़ी सारे ऑप्शन है, जैसे कि आप लोग स्क्रीन के ऊपर देख ही सकते हो। सो यहाँ पर दोस्तों आपको क्लिक कर देना है, I need help वाला जो ऑप्शन है स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हो, उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप उसके ऊपर क्लिक कर दोगे, थोड़ा लोडिंग वगैरह हो जाएगा और कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सर्च कर देना है डिलीट नाम से, यहाँ पर आपको सर्च कर देना है। तो यहाँ पर मैं डिलीट टाइप करके यहाँ पर सर्च कर देता हूँ, तो आपको भी यहाँ पर सर्च कर देना है। डिलीट सर्च करने के बाद में दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह से सारे क्वेश्चंस आ जाएंगे। तो यहाँ पर सेकंड वाला जो क्वेश्चन है दोस्तों, how do I delete my Snapchat account, तो उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप उसके ऊपर क्लिक कर दोगे, आपके सामने कुछ इस तरह से एक आर्टिकल देखने को मिल जाएगा। सो यहाँ पर दोस्तों आपको थोड़ा स्क्रॉल कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हो how do how to delete your Snapchat account. तो यहाँ पर आपके सामने नीचे की तरफ सारे प्रोसीजर देखने को मिल जाएगा। तो बेसिकली ये फर्स्ट वाले जो प्रोसीजर है दोस्तों, यहाँ पे सेटिंग्स के अंदर जाके, वहाँ पर अकाउंट एक्शन के अंदर जाके और वहाँ पर डिलीट अकाउंट के ऊपर क्लिक करके आपका डिलीट हो सकता है। लेकिन अगर आपका आईफोन होगा, मतलब आईओएस के लिए ये वाली सेटिंग चल जाएगी। लेकिन दोस्तों अगर आपका एंड्रॉयड डिवाइस है तो उसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ पर नीचे की साइड में आप देख सकते हो to delete your account if you are on Android और ऑन द वेब. मतलब कि अगर आपका वेब वेब के अंदर अगर आप यूज़ कर रहे हो और अगर आपका मोबाइल एंड्रॉयड मोबाइल है तो वहाँ पर आपको करना क्या है दोस्तों, ये वाली प्रोसीजर फॉलो करनी। सिंपली दोस्तों यहाँ पर आपको करना क्या है, मैं सिंपली बता देता हूँ। यहाँ पर अकाउंट्स पोर्टल वाला जो ब्लू में दिख रहा है उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। स्क्रीन के ऊपर आप जैसे कि देख ही सकते हो, उसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके ऊपर दोस्तों आप जैसे क्लिक कर दोगे, थोड़ा फिर से लोडिंग वगैरह हो जाएगा और हमारे सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। सो यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे की साइड में हमारा जो यूज़र नेम है वो भी देखने को मिल जाएगा। तो थोड़ा मैं ऊपर की तरफ स्क्रॉल कर देता हूँ, उसको सेंटर में लाता हूँ। सो यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिल जाएगा हमारा यूज़र नेम और उसके नीचे की साइड में आ जाएगा पासवर्ड। तो यहाँ पर आपको आपका जो पासवर्ड है उसको यहाँ पर डालना पड़ेगा। तो सिंपली यहाँ पर मैं मेरा जो पासवर्ड है उसको यहाँ पर डाल देता हूँ।
सो यहाँ पर दोस्तों मैंने मेरा जो पासवर्ड है उसको डाल दिया। सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है कंटिन्यू के ऊपर। तो जैसे दोस्तों हम यहाँ पर कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे हमारा थोड़ा लोडिंग वगैरह हो जाएगा और लोडिंग होने के बाद में अकाउंट डीएक्टिवेटेड इस तरह से आ जाएगा, मतलब कि आपका जो अकाउंट है यहाँ पर डीएक्टिवेट हो चुका है। तो दोस्तों अगर आप 30 दिन तक इसको लॉगिन वगैरह नहीं करोगे तो आपका अकाउंट फाइनली 30 दिनों के बाद में प्रॉपरली मतलब परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। लेकिन उसके अंदर अगर आपको रिकवर करना है तो सिंपली आप snapchat के अंदर उसको लॉगिन वगैरह करके आपके इस अकाउंट को 30 दिन के अंदर रिकवर भी कर सकते हो। और दोस्तों अगर आपको अपने अकाउंट को परमानेंटली डिलीट करना है तो 30 दिन तक आपको कुछ भी नहीं करना है। 30 दिनों के बाद में आपका जो अकाउंट है परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। सो I hope दोस्तों आपको वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो वीडियो के लिए Like Share and Subscribe कर देना। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर। Thank you so much for watching this video.